यह समस्या तुला राय दी उत्क्रमित विद्यालय के है, जो कि विद्यालय का स्थिति दिन प्रतिदिन खराब होते जा रहा है। वहाँ 1 से लेके 5 क्लास के बच्चे लोग पढ़ते हैं, तो बच्चे लोग को कभी भी नुकसान आ सकता है। आइए शिक्षक से बात करके जानते हैं।
1 से 5।
कितने टीचर हैं स्कूल में?
1 नहीं,
क्यों नहीं होता है बाबू?
1 टीचर है, इसलिए क्या भरोसा ही होता है। इसी की वजह से मान लिए हम लोग के स्कूल में एक टीचर।
ये स्कूल का प्रॉब्लम कितना दिन से है?
हाँ, प्रॉब्लम तो है, अभी जो है जर्जर अवस्था में है,
थोड़ा थोड़ा।
जर्जर अवस्था में है। 1 से 5 तक का स्कूल है यहाँ। आप जो है इस क्रम में एक नया स्कूल दिया जाए तो ठीक रहेगा, क्योंकि बच्चा सब यहाँ 52 बच्चे हैं, सब टोटल 1 to 5 लेकर के। आप सब चापाकल भी है, चापाकल भी मरम्मत करना है, पानी नहीं निकलता है भी आपका जो है खराब अवस्था में है। पर यहाँ जो है शौचालय है, शौचालय भी थोड़ा डैमेज है, खराब हो गया है, उसको भी थोड़ा मरम्मती करने की आवश्यकता है। यहाँ आपका जो है एक नया अगर बिल्डिंग दिया जाए तो बच्चे लोग का माने ही होगा, आपका पढ़ने में सुविधा होगा। अब पानी, जैसे पानी आता है, पानी में बड़ी दिक्कत हो रहा है, आपका जो है जर्जर अवस्था में है, बच्चे लोग डर बना हुआ रहता है, कभी छत गिर सकता है। इस अवस्था में सरकार से यही मैं प्रार्थना करूंगा कि जल्द से यहाँ एक लोग बिल्डिंग दिया जाए ताकि बच्चे ठीक से पढ़ सके। और जो है एक मास्टर है, आपका जो है बच्चे का थोड़ा दिक्कत है, 2 मास्टर होने से चल सकता है। इसी के साथ मैं अपना प्रोग्राम को समाप्त करता हूँ।
उत्क्रमित विद्यालय तुला राय दी में स्कूल का स्थिति बहुत ज़्यादा खराब होते जा रहा है और यहाँ पर चापाकल भी खराब है और बच्चे लोग के पानी पीने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही है।
वहाँ पर स्कूल का भी स्थिति खराब होते जा रहा है कि वहाँ से 1 से लेके 5 क्लास बच्चे लोग पढ़ते हैं और बहुत दिक्कत हो रही है। यहाँ पर ठीक ढंग से पढ़ाई भी नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर एक ही शिक्षक के भरोसा 146 बच्चे पढ़ रहे हैं। वो भी सरकारी शिक्षक नहीं है, पारा टीचर हैं। एक शिक्षक के भरोसे बच्चे लोग के ठीक ढंग से पढ़ाई नहीं होने के वजह से बच्चे लोग के जीवन अंधकार में है।
शिक्षा का अधिकार अधिनियम RTE ने 2009 में बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा प्रदान की और इसे अनुच्छेद 21 के तहत एक मौलिक अधिकार के रूप में लागू किया गया। शिक्षा का अधिकार अधिनियम का पूर्ण सक्रिय बच्चों के निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार नियम है। इसे अगस्त 2009 में संसद द्वारा पारित किया गया था।
समस्या को लेके मैंने शिक्षक से बात विचार किए और एक आवेदन तैयार करने के लिए शिक्षक की जानकारी दी। वह एक आवेदन तैयार किए और शिक्षक को वीडियो दिखाए और वीडियो दिखाते हुए उनसे और विद्यालय की समस्या के ऊपर बातचीत किए। मिलने के लिए शिक्षा विभाग हम जाएंगे।
Jharkhand शिक्षा परियोजना शिक्षा विभाग दुमका में मिलने के लिए आए और आवेदन दिए और बात विचार किए। उन्होंने बताए ठीक है, मैं इस पर बातचीत करके इसको जानकारी लेती हूँ, उसके बाद मैं बताऊंगी।
मैं आप सभी वीडियो देखने वालों से अपील करती हूँ कि इस वीडियो के ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें, सब्सक्राइब करें, जो कि इस चैनल में जुड़े रहें और जल्द ही यह समस्या सरकारी अधिकारियों तक पहुंच सके और जल्द इस पर बदलाव आ सके।